भारी जुर्माने आयद करें, ठीक है, जो कानून के तोड़ते हैं उन पे भारी जुर्माने डालें। अगर फिर भी नहीं बाज आते फिर ज़रूर एफ आई आर का तरीका अपनाएं।
ज़ाहिर बात है, अगर कुछ ना कुछ तो कार्रवाई होनी चाहिए ताकि उनके जो गार्डियंस हैं उनको पता चले कि
बिल्कुल जुर्माना करके उनको रोकना चाहिए ताकि माशरा ठीक हो और हम हमारे लोग दुरुस्त हों।
ये तरीकाकार ज़रूर है कि उसके माँ बाप को थाने के अंदर बुलाया जाए ताकि सख्ती हो और वो इन लोगों को बच्चों को बाइक दे के बाहर ना भेजें।
जिनका कम उम्र वालों का लाइसेंस नहीं है ना, उनको भी है कि बेफार्म पे कोई इस तरह का कोई कार्ड बना के दें कि जो है बच्चों को जो है वो मतलब कि रोके ना, तंग ना करें।
अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल रहमान। जैसे कि लाहौर हाई कोर्ट ने बड़ा हुक्म जारी किया कि जो कम उम्र ड्राइवर्स हैं उनको शख्सी ज़मानत पर रिहा किया जा सकता है और उनको रिहा करना चाहिए। तो आइए चल के जानते हैं लोगों से, लोग इस बारे में क्या कहते हैं, क्या जो कम उम्र नौजवान हैं उनको आ, उनका नाम criminal रिकॉर्ड में आना चाहिए या नहीं। तो आइए चलते हैं, जानते हैं लोगों से। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
आपको पता है कि जैसे कि criminal रिकॉर्ड्स में कम उम्र ड्राइवर्स का नाम शामिल किया जा रहा है, तो उसमें एडवोकेट लाहौर हाई कोर्ट राना सिकंदर ने इस्तदा की थी, तो जज साहब की जानिब से ये हुक्म दिया गया है कि जो कम उम्र ड्राइवर्स हैं उनको शख्सी ज़मानत पर रिहा कर सकते हैं। तो क्या criminal रिकॉर्ड में अगर उन नौजवानों का नाम शामिल ना किया जाए कम उम्र का, तो फिर किस तरह इसका सॉल्यूशन है, क्या करना चाहिए?
सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि ये हुकूमत ने पहले इनको चाहिए था कि वार्न करते हैं या सबसे पहले बताते, ठीक है, कि हम इस तरह ये कदम उठाने लगे हैं, तो लोगों को टाइम देते कुछ कि इतने टाइम में आप अपना जो बच्चे हैं उनको आप अवेयर करें कि ना जाएं सड़कों पे, या अपना लाइसेंस बनवाएं जिनका एज हो गई हुई है। और दूसरा ये कि डायरेक्ट अगर आप एफ आई आर काट रहे हैं तो ज़ाहिर सी बात है, जिस तरह मैं खुद स्टूडेंट हूँ यूनिवर्सिटी का, मेरा लाइसेंस बना हुआ है, लेकिन जिनका नहीं बना, मोस्टली कर रहे होते हैं बाहर कहीं जाने के लिए, ठीक है, फ़ॉरेन जाने के लिए, तो उनके लिए तो बहुत प्रॉब्लम है ये।
तो आ, हमारे जो वालदैन हैं उनको ये नहीं सोचना चाहिए कम उम्र नौ ड्राइवर जो है उनको गाड़ी बाइक दे ही ना।
नहीं नहीं, उनको अब देखें बहुत सी ज़रूरियात होती हैं घर की, किसी के घर में बड़े नहीं होते, ठीक है, तो वो क्या करें फिर, उनकी भी तो मजबूरी है ना, वो क्या करेंगे।
लेकिन देखिए, आपको पता है बाहर जितने ममालिक हैं जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वो कानून की पासदारी करते हैं।
कानून की बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, कानून की पासदारी होती है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे बाकी किसी कानून की पासदारी नहीं है, सिर्फ driving पे है।
ओवरऑल होनी चाहिए।
ओवरऑल होनी चाहिए। अगर
तो चले अगर criminal रिकॉर्ड ख़त्म करवा दिया जाए, ना बने, तो फिर क्या भारी जुर्माने?
भारी जुर्माने, बिल्कुल बिल्कुल भारी जुर्माने आयद करें, ठीक है, जो कानून के तोड़ते हैं उन पे भारी जुर्माने डालें। अगर फिर भी नहीं बाज आते फिर ज़रूर एफ आई आर का तरीका अपनाएं।
ज़ाहिर बात है, अगर कुछ ना कुछ तो कार्रवाई होनी चाहिए ताकि उनके जो गार्डियंस हैं उनको पता चले कि अगर वो कम उम्र हैं और गवर्नमेंट ने एक लॉ बनाया हुआ है इसके ऊपर। तो कम उम्र है तो गार्डियन को चाहिए कि वो केयर करें। अगर तो वो सी ओ आर या कोई एफ़ आई आर वगैरह कर देते हैं तो फिर ज़ाहिर बात है बैक एंड पे उनके पेरेंट्स को या गार्डियंस को मसला होने वाला। तो मेरा ख्याल है ये बेसिक जो चीज़ है वो गार्डियंस के थ्रू ही क्लियर होनी चाहिए।
तो ये बेहतर नहीं है कि वालिदैन को चाहिए कि वो बच्चों को गाड़ी और मोटरसाइकिल बिल्कुल ही ना दें।
वही तो मैं कह रहा हूँ कि अगर आप अंडर एज हो अठारह प्लस के ऊपर नहीं है नीचे अंडर एज है तो फिर उनको ही चाहिए कि वो खुद केयर करने बजाय बाद में कचहरियों में जलील होने के। और कानून ने तो काफ़ी सख्ती की हुई है मैं भी देखता हूँ रोड पे मेरा मार्केट का काम है। आजकल तो वो वन वे पे भी इतनी सख्ती है अगर जुर्माना और एफ आई आर कोई वो दफ़ा बता रहा था मुझे भूल गई है। बाइक बंद है उस पर फ़ाइन है।
दफ़ा पाँच सौ पचास।
पाँच सौ पचास बता रहे थे। और दो हज़ार रुपया जुर्माना था शायद बाइक भी बंद है और बाद में ज़मानत भी कोई नहीं।
बिल्कुल जुर्माना करके उनको रोकना चाहिए ताकि माशरा ठीक हो और हम हमारे लोग दुरुस्त हों। बिल्कुल।
लेकिन वो ये आ, एक तासुर पैदा हो जाता है कि खैर है थोड़ा सा चलान अदा कर देंगे।
नहीं, Pakistani वहाँ बाज नहीं आने वाली। आप चलान ज़्यादा करें बेशक ज़्यादा करें बाज नहीं आना मगर जितनी सख्ती करेंगे कुछ बेहतर होगा।
अब कुछ बेहतरी हुई सख्ती के बाद?
काफ़ी बेहतरी हुई है बिल्कुल।
बेहतरी हुई?
बिल्कुल काफ़ी बेहतरी हुई है। उन्होंने कम उम्र बच्चों को मना किया हुआ है driving करने से।
आप क्या कहेंगे आप सर?
लेकिन उसका मसला ये है कि इस तरह तो हल नहीं होएगा। इसका ये तरीक़ाकार ज़रूर है कि उसके माँ बाप को थाने के अंदर बुलाया जाए ताकि सख्ती हो और वो इन लोगों को बच्चों को बाइक दे के बाहर ना भेजें।
जी बिल्कुल ऐसा होना चाहिए कि वालिदैन को ये आ, सबक देना चाहिए कि बच्चे कम उम्र जो हैं वो गाड़ी या बाइक लेके ना जाएँ।
और दूसरा गिला मेरा ये हुकूमत के साथ कि सिर्फ ये बाइक वालों के ऊपर सख्ती ना करवाएं, बाकी गाड़ियों वाले भी हैं उनके ऊपर भी सख्ती होनी चाहिए। ये सिर्फ आप जितने भी थाने चेक कर लें वहाँ पे सिर्फ यही होएगा कि बाइक वाले ही बंद हुए हैं।
जिनका कम उम्र वालों का लाइसेंस नहीं है ना, उनको भी है कि बेफार्म पे कोई इस तरह का कोई कार्ड बना के दें कि जो है बच्चों को जो है वो मतलब कि रोके ना, तंग ना करें। अब वो इतनी सख्ती हुई, हमारा भी जो है ना बना हुआ है लाइसेंस वगैरह।
तो ये लेकिन अच्छी बात नहीं है कि यार कम उम्र ड्राइवर जो हैं वो बाइक पर ना जाएं,
ये तो अच्छी बात है, लेकिन अब वो किसी की मजबूरी भी है, किसी ने स्कूल जाना है या किसी ने कहीं लेने जाना है या छोड़ने जाना है, उनकी ज़रूरत है।
मोटरसाइकिल गाड़ी
मोटरसाइकिल भी है, गाड़ी भी है, जो भी उनके पास सवारी है।
तो बाहर ममालिक में तो जिनकी हम मिसालें देते हैं वहाँ पर तो बड़ी सख्ती है कि अगर आपकी उम्र अठारह साल से कम है तो आप रोड पर भी नहीं आ सकते।
वहाँ के कुछ रूल अच्छे हैं ना, वहाँ पे साइकिल का ज़्यादा इस्तेमाल होता करने चाहिए, Pakistan है भाई, साइकिल ही ले ले, लेकिन ये Pakistan है, कोई साइकिल भी जा रहा होगा तो कोई गाड़ी हिट कर देगा, कोई मसला हो जाएगा, कोई ना कोई बात ये आई होती है मीडिया पे रोज़ ना रोज़।
तो हमें भी वो रूल फॉलो करने चाहिए। साइकिल ही लें सारे। जैसे कि हमने लोगों की बात सुनी, इनका यही कहना है कि criminal रिकॉर्ड जो है वो बनाने से नौजवानों का एक तो मुस्तकबिल भी ख़राब हो रहा है। हाँ, दूसरी जानिब ये भी गलत है कि वालिदैन अपने बच्चों को रोकें और रोड पर मोटरसाइकिल या गाड़ी देने से इज्तनाब करें, क्योंकि ये हादसे का सबब बनते हैं। और दूसरी जानिब अवाम का ये भी कहना है कि भारी जुर्माने आयद किए जाएँ ताकि इनके वालिदैन को सबक हासिल हो और वो अपने बच्चों को गाड़ी या मोटरसाइकिल लेकर रोड पर निकलने की इजाज़त ना दें। अपने मेज़बान को आप इजाज़त दें, आपसे फिर मुलाकात होगी नए प्रोग्राम के साथ। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।